नमस्कार दोस्तों, studytrack चैनल पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे williamblake द्वारा लिखी गई एक poem myprettyrosetreebywilliamblake। Poem को शुरू करने से पहले मैं आपको इस पोएम से संबंधित जानकारी दे दूं जिससे आपको यह अच्छे से समझ में आ सके। इस पोएम को williamblake द्वारा 1794 में songsofexperience नाम के पोएट्री कलेक्शन में पब्लिश किया गया। दोस्तों, williamblake ने दो पोएट्री कलेक्शन लिखे। songsoffinncence को 1789 में पब्लिश किया गया। इस पोएट्री कलेक्शन में 483 पोएम्स हैं। इसमें williamblake सोसाइटी में हो रही कुछ अच्छी बातों के बारे में बताते हैं। दूसरा poetry collection songsofexperience को 1794 में पब्लिश किया गया। इस पोएट्री कलेक्शन में 26 पोएम्स हैं। दोस्तों, songsofexperience में जो पोएम्स हैं williamblake ने लिखी है, वो सभी पोएम समाज की किसी न किसी बुराई को दर्शाती है अथवा सोसाइटी में चल रहे जो बुरे काम है उनके बारे में ये पोएम्स बताती है। इस पोएम में 8 लाइन्स हैं जिन्हें 2 स्टैंजाज में लिखा गया है और इस पोएम की राइम स्कीम है ए बी ए बी। दोस्तों, इसमें कुछ लिटरेरी डिवाइसेस का भी यूज हुआ है जैसे आयरनी, जक्स्टापोजिशन। इस पोएम की थीम है This poem brings up huge themes of lost love, possessions, jealousy, lack of mutual respect and selfishness. तो चलिए पोएम को शुरू करते हैं। A flower was offered to me, such a flower as may never bore, but I said I have a pretty rose tree, and I passed the sweet flower over. इन लाइनों में कवि कहता है कि किसी ने कवि को एक सुंदर गुलाब का फूल ऑफर किया जो बहुत ही सुंदर था और इतना सुंदर गुलाब का फूल तो मई मंथ में ही देखा जा सकता है। लेकिन कवि ने इस सुंदर गुलाब के फूल को लेने से मना कर दिया क्योंकि उसके पास एक गुलाब का ट्री है जिस पर काफ़ी सुंदर सुंदर गुलाब के फूल लगते हैं और ऑफर किए गए गुलाब को कवि ने छोड़ दिया और वह आगे बढ़ गया। इन लाइनों में कवि कहना चाहता है कि किसी महिला ने कवि को प्रपोज किया और उस प्रपोज को कवि ने ठुकरा दिया क्योंकि कवि मैरिड है और वह अपनी पत्नी को एक गुलाब के ट्री से कंपेयर करते हैं जो, जो कि बहुत सुंदर होता है और उस पर बहुत सुंदर सुंदर फूल लगते हैं। कवि कहना चाहता है कि जिस महिला ने कवि को प्रपोज किया वह उसकी पत्नी से ज़्यादा सुंदर नहीं थी और वह एक छोटे से गुलाब के लिए अपनी सुंदर पत्नी को खोना नहीं चाहता। Then I went to my pretty rose tree to tend her by day and by night, but my rose turned away with jealousy, and her thorns were my only delight. इन लाइनों में कवि कहता है कि वह उस महिला के प्रपोज को ठुकरा कर आगे बढ़ जाता है।
यहाँ उस गुलाब को छोड़कर अपने गुलाब के ट्री के पास चला जाता है, जिसका वह दिन रात अच्छे से ख्याल रखता था। लेकिन कवि का गुलाब का जो ट्री था वह जलन के कारण मुरझा गया था और जो गुलाब के पौधे के जो कांटे होते हैं उनसे ही कवि को बहुत आनंद मिलता था। इन लाइनों में कवि कहना चाहता है कि उसकी पत्नी पहले की तरह बहुत सुंदर नहीं रही है और वह फिर भी उससे उतना ही प्रेम करता है जितना वह जवानी के समय में किया करता था। इन लाइनों में कवि अपनी पत्नी का कंपैरिजन सूखे हुए गुलाब के ट्री से करता है जो कि मुरझा गया है और उस पर जो कांटे रह गए हैं वह उनसे उतना ही प्यार करता है जितना वह उस गुलाब के ट्री से पहले किया करता था, अथवा वह अपनी पत्नी से आज भी उतना ही प्रेम करता है जितना वह पहले किया करता था, लेकिन उसकी पत्नी आज इतनी सुंदर नहीं है जितनी वह पहले हुआ करती थी। इसी के साथ हमारी यह पोएम कंप्लीट होती है। यदि आपको पोएम अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और ऐसी ही स्टडी रिलेटेड वीडियोज़ को देखने के लिए studytrack चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर दें जिससे हमारी आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।